नमस्कार आदाब, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। कृषि कानून आंदोलन के छह महीने पूरे होने पर 26 मई को काला दिन मनाएँगे किसान संगठन। हिसार, किसानों पर बर्बर लाठीचार्ज की चारों तरफ आलोचना। प्रदर्शन की चेतावनी के बाद हिरासत में लिए गए किसान रिहा। कोरोना अपडेट, देश में करीब एक महीने बाद तीन लाख से कम नए मामले दर्ज। और आखिर में कोविड 19, महाराष्ट्र के कई शिक्षक ड्यूटी पर संक्रमित, फ्रंटलाइन वर्कर बनाए जाने की मांग। शनिवार को किसान महासंगठनों ने ऐलान किया कि 26 मई को दिल्ली की सीमाओं पर चल रहे किसान आंदोलन के 6 महीने पूरे होने पर देश भर के किसान इसे काला दिन के रूप में मनाएँगे। वर्चुअल प्रेस कॉन्फ्रेंस में किसान नेताओं ने कहा कि आम नागरिकों के साथ मिलकर किसान अपने घरों, ट्रैक्टरों और वाहनों पर काला झंडा फहराएँगे और प्रधानमंत्री मोदी का पुतला जलाएँगे। संयुक्त किसान मोर्चा, जो 40 से ज्यादा किसान संगठनों का नेतृत्व करता है, के सचिव सदस्य बलबीर सिंह राजेवाल ने कहा, 26 मई को हमारे किसान आंदोलन को 6 महीने पूरे हो जाएँगे और इसी दिन मोदी सरकार को 7 साल पूरे होंगे। इस दिन को हम काले दिन के रूप में मनाएँगे। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार सोचती है कि उसकी उदासीनता और नजरअंदाजी के तहत बातचीत बंद करने से आंदोलन कमजोर पड़ जाएँगे। रविवार को हरियाणा के हिसार में किसानों पर एक बार फिर बर्बर सरकारी हमला हुआ, जिसमें सैकड़ों की संख्या में किसान, जिनमें बुजुर्ग महिलाएँ भी शामिल थी, को पुलिस ने बेरहमी से पीटा, जिसमें कई किसान बुरी तरह से लहूलुहान हो गए। इस दौरान कई किसानों को पुलिस ने गाड़ी और ट्रैक्टर समेत हिरासत में ले लिया था। हालाँकि प्रदर्शन भर प्रदेश भर में किसानों के विरोध के बाद सभी को रिहा कर दिया गया। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने रविवार को यहां एक स्कूल में 500 बिस्तरों वाले कोविड अस्पताल का उद्घाटन किया और प्रदर्शन के हिंसक होने से पहले ही कार्यक्रम स्थल से चले गए। पुलिस ने दावा किया कि कुछ किसानों ने उन पर तब पथराव किया जब उन्होंने उन्हें रोकने की कोशिश की। उन्होंने बताया कि प्रदर्शनकारियों ने पुलिस के 5 वाहनों को क्षतिग्रस्त कर दिया। हालाँकि सोशल मीडिया पर कई ऐसे वीडियो सामने नजर आए हैं जिसमें पुलिस खुद किसानों पर पत्थरबाजी करते हुए दिख रही है। साथ ही वो किसानों को भी बर्बर तरीके से पीटते नजर आए। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज सोमवार यानी 17 मई को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में करीब एक महीने बाद कोरोना के 3 लाख से कम यानी दो लाख इक्यासी हजार तीन सौ छियासी नए मामले दर्ज किए गए। लेकिन अभी भी कोरोना से रोजाना 4000 से ज्यादा लोग अपनी जान गंवा रहे हैं। पिछले 24 घंटों में कोरोना से 4106 लोग, लोगों ने अपनी जान गंवाई है। हालाँकि इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित तीन लाख अठहत्तर हजार सात सौ इकतालीस मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में एक लाख एक हजार चार सौ छह मामले कम हुए हैं।
देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर दो करोड़ उनचास लाख पैंसठ हजार चार सौ तिरसठ हो गई है, जिनमें से अब तक दो लाख चौहत्तर हजार तीन सौ नब्बे लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। देश में कोरोना से पीड़ित चौरासी दशमलव आठ एक फीसदी यानी दो करोड़ ग्यारह लाख चौहत्तर हजार छिहत्तर मरीजों को ठीक किया जा चुका है। और इसी के साथ देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर चौदह दशमलव शून्य आठ फीसदी यानी पैंतीस लाख सोलह हजार नौ सौ संतानवे हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की 18 करोड़ उनतीस लाख चार सौ साठ डोज दी जा चुकी है, जिनमें से छह लाख इक्यानवे हजार दो सौ ग्यारह वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। और आखिर में हम बात करेंगे महाराष्ट्र की, जहां के सोलापुर जिले के घेराड़ी गांव के माने परिवार में हाल ही में कोरोना वायरस से 4 लोगों की जान चली गई। संगोल तहसील के घेराड़ी गांव में प्रमोद माने जिला परिषद के प्राइमरी टीचर थे। उनकी पंढरपुर विधानसभा चुनाव में ड्यूटी लगाई गई थी। ड्यूटी पर रहते हुए वह कोविड संक्रमित हुए, जिसके बाद वायरस उनकी पत्नी, बेटे, मां और पिता तक फैल गया। प्रमोद माने उन 212 शिक्षकों में से हैं जिनकी पूरे महाराष्ट्र में कोविड से मौत हुई है। रिपोर्टों के अनुसार वह सब टीचिंग और नॉन टीचिंग ड्यूटी के दौरान संक्रमित थे। गौरतलब है कि कई जिला परिषदों ने शिक्षकों को कोविड 19 संबंधित प्रशासनिक काम और राज्य के अन्य कामों के लिए ड्यूटी पर बुलाया था। राज्य में इतने सारे शिक्षकों की मौत की वजह से पूरे शिक्षक समुदाय में डर का माहौल बना हुआ है। रिपोर्टों के अनुसार शिक्षकों से गांवों में सर्वे और स्वास्थ्य कर्मचारियों को टीकाकरण में मदद करने के लिए ड्यूटी पर बुलाया गया है। उन्हें फूड एंड सिविल सप्लाई मंत्रालय की राशन वितरण में मदद करने के लिए भी कहा गया था। महाराष्ट्र शिक्षक परिषद के सचिव शिवनाथ दराडे ने कहा, शिक्षक फ्रंटलाइन वर्कर्स के तरह ही काम कर रहे हैं। हालांकि सरकार उन्हें अभी भी फ्रंटलाइन वर्कर्स नहीं मान रही है। सरकार को तत्काल प्रभाव से इसके बारे में फैसला लेना चाहिए, नहीं तो और भी शिक्षक वायरस से संक्रमित होकर जान गंवाते रहेंगे। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।